Tanishq ad. ट्विटर पर पिछले तीन दिनों में ये टॉपिक पूरी तरह से ट्रेंड किया। जितनी इंटेंसिटी से लोग इसे सपोर्ट कर रहे हैं, उतनी इंटेंसिटी से लोग इसे अपोज कर रहे हैं। फाइनली Tanishq ने इस ऐड को डिलीट कर दिया। मगर इस ऐड में आखिर था क्या? दरअसल इस ऐड में एक स्टोरी दिखाई थी एक हिंदू लड़की की जिसकी मुस्लिम घर में शादी होती है, वो प्रेग्नेंट होती है, उसका बेबी शावर का इवेंट होता है और वो हिंदू रीति रिवाजों से मुस्लिम घर में मनाया जाता है। बेटी अपनी सासू माँ से पूछती है कि आपके घर में तो ये रिवाज नहीं है। सासू माँ कहती है लेकिन बेटियों को खुश रखने का तो रिवाज है, और इसके साथ ही वो उसे गोल्ड का एक नेकलेस पहना देती है और Tanishq की एकत्वम सीरीज का ये ऐड था। इस ऐड के आने के बाद बहुत सारा इस ऐड को बैकलैश मिला। वो आर्ग्यूमेंट समझते हैं जो इस ऐड के अगेंस्ट में है। ये लोग कहते हैं कि ऐड टोन डेफ है क्योंकि रियलिटी काफ़ी ज़्यादा अलग है। पिछले एक महीने की केसेस ये लोग गिनवाते हैं जहां बताते हैं कि देखिए एक लड़की ने अपना धर्म नहीं चेंज करा तो उसका सिर काट दिया गया। एक दूसरी महिला यूपी असेंबली के बाहर खुद में आग लगा लेती है क्योंकि इसी तरह का एक केस उसके साथ भी हुआ। उसके अलावा कई सारे और केसेस दिखाए जाते हैं, जैसे कि दिल्ली में राहुल का केस, जहां पर लड़की दूसरे रिलीजन की थी, उसकी उसके साथ दोस्ती थी और लड़की के घर वालों ने राहुल को मार दिया। इसी तरह से बेंगलोर का एक और केस निकल कर आता है और ऐसे तमाम सारे इस तरह के केसेस निकल कर आते हैं जहां पर इंटरफेथ रिलेशनशिप में धर्म परिवर्तन को लेकर बहुत ज़्यादा दबाव दिया जाता है, ऐसे इंटरफेथ मैरिजेस होने में अड़चने लगाई जाती हैं। तो इस तरह से जो लोग इस ऐड का अपोज करते हैं वो ये कहते हैं कि इस ऐड में जो कुछ भी दुनिया दिखाई जा रही है वो बहुत इमेजिनरी वर्ल्ड है, एक ऐसा वर्ल्ड है जो बहुत परफेक्शन वाला वर्ल्ड है, बट रियलिटी इससे काफ़ी अलग है। हालांकि अगर आप सरकारों को भी देखें तो वो भी अब धीरे-धीरे इस प्रॉब्लम को एक्सेप्ट कर रही हैं। इसे एक टर्म दिया जाता है लव जिहाद, और यूपी और असम की गवर्नमेंट कहती है कि ये एक बड़ी प्रॉब्लम है जहां पर लड़कियों को गलत नाम बताकर उनसे शादी की जाती है, फिर उनका धर्म परिवर्तन करने का प्रयास किया जाता है। केरल में आप जाएं, वहाँ के जो चर्चेज हैं वो कैथोलिक चर्चेज भी एक्सेप्ट करते हैं कि ये एक रियल प्रॉब्लम है जिसके थ्रू लड़कियों को आईएसआईएस में भर्ती कराया जा रहा है। तो ये लोग कहते हैं कि देखिए ग्राउंड रियलिटी ये है और आप अपने ऐड में ऐसी परफेक्ट वर्ल्ड दिखा रहे हो जो एग्जिस्ट नहीं करता। वहीं दूसरी तरफ अब मैं आपको आर्ग्यूमेंट बताता हूँ जो लोग फियर्सली इस ऐड को सपोर्ट करते हैं। वो ये कहते हैं कि देखिए भाई ऐड में सब एस्पिरेशनल वैल्यू होती है। वो ये कहते हैं कि ऐड में तो हमेशा परफेक्ट वर्ल्ड दिखाया जाता है, तो उस ऐड में जो एस्पिरेशनल वैल्यू है, जो एक एस्पिरेशन है कि इस तरह से वर्ल्ड अगर हो तो कितना अच्छा होता, वो सब होता है ऐड में। और ऐड देखकर कोई अपने लाइफ डिसीजन नहीं लेने वाला है, कोई ऐड देखकर, एक jewellery का ऐड देखकर शादी का डिसीजन नहीं लेने वाला है। तो इस ऐड को अपोज करना बेसिकली एक तरह से आप सिर्फ और सिर्फ लोगों को डिवाइड करने की कोशिश कर रहे हो और इसलिए आप इस ऐड को अपोज करते हो।
नाउ ये दो आर्ग्यूमेंट जो मैंने आपको बताया, ये बहुत स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट है, एक पूरी तरह से सपोर्ट और दूसरी पूरी तरह से oppose. What I propose is, जो मेरा अपना ओपिनियन है, मुझे ऐसा लगता है कि ब्रांड्स को ऐसे किसी भी इशू में तब तक ऐड या कोई भी इस तरह की फिल्म या इस तरह का ओपिनियन नहीं रखना चाहिए जब तक उन्हें इस इशू के बारे में पूरी तरह से ना पता हो। अगर ब्रांड्स इस तरह का कुछ ओपिनियन रखते हैं या कुछ एक ऐसी स्टोरी बताते हैं जो किसी तरह की एक पिक्चर पेंट करती है, तो फिर उन्हें इस, इस, इस पूरे के पूरे टॉपिक के बारे में जड़ तक पता होना चाहिए और इन्हें पूरी एस्पेक्ट को कवर करना चाहिए। तब जाकर अगर ब्रांड इस तरह का कोई ऐड बनाता है तो शायद अच्छा होगा, वरना मुझे लगता है कि ब्रांड्स इस तरह से जो ओपिनियन लेते हैं, जो स्टैंड्स लेते हैं, वो बेसिकली सिर्फ इसलिए लेते हैं क्योंकि उन्हें पता है ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी एक स्पेसिफिक वर्ग को या तो चोट पहुंचाएगा या तो बहुत पसंद आएगा, और वो वर्ग इसे बहुत शेयर करेगा या तो आउटरीच करेगा या तो सपोर्ट में शेयर करेगा, और इसके थ्रू उनको बस अपनी मार्केटिंग बढ़ानी होती है और इनका कोई दूसरा इंटेंशन नहीं होता। तो ये ब्रांड्स अपने फ़ायदे के लिए जो इस तरह के सोशल ओपिनियन रखते हैं, मुझे लगता है कि इन्हें थोड़ा सा इसमें सजग होना चाहिए। खैर, इस पूरी आउटरेज और इस सपोर्ट के बाद और मेरे ओपिनियन सुनने के बाद आप बताइए कि आप इस ऐड के बारे में अपना क्या ओपिनियन रखते हो। इतना सब कुछ जब ट्विटर पर हुआ तो इस जो ऐड था जो यूट्यूब पर, उसमें बहुत सारे डिसलाइक आए और फाइनली Tanishq ने इस ऐड को डिलीट कर दिया। इस ऐड के डिलीट होने के बाद कई सारे रिएक्शन आए, वो मुझे थोड़े से अजीब लगे। कुछ लोगों ने कहा कि Tanishq के पास स्पाइन नहीं है, टाटा ग्रुप स्पाइनलेस हो गया है, ऐसे लोगों के अटैक से, डिजिटल लिंचिंग से डर गया है। कुछ लोगों ने तो <laughs> जिन लोगों ने Tanishq को अपोज करा था उनको टेररिस्ट से कंपेयर कर दिया, एक्चुअल टेररिस्ट जिन्होंने लोगों को जाकर मारा है। ये पूरा अब्जर्ड बिहेवियर है जो मुझे लगता है, क्योंकि देखिए आप किसी भी शॉप के कस्टमर हैं, आपको उस शॉप में रखी हुई चीज़ें या वो शॉप जो बातें कहती है वो नहीं पसंद आती, तो आप बिल्कुल अपोज कर सकते हैं। तो जो लोग भी ट्विटर पर इसका अपोज कर रहे थे उनको अपना पूरा राइट था अपोज करने का। अब आप उनको टेररिस्ट से कंपेयर कर दें, I don't think so. But अगर आप कंपेयर कर रहे हैं तो मैं पिछले एक दो महीने पहले चलता हूं जहां पर एक बुक निकलने वाली थी जिसका पब्लिकेशन हाउस बुक को पब्लिश करने के लिए तैयार था, उसके इवेंट हो रहे थे, मगर फिर बुक के पब्लिकेशन हाउस पर डायरेक्ट ऑथर्स और जो अफिलिएटेड लोग थे उन्होंने डायरेक्ट अपोज करा कि हम डायरेक्टली आपको हर्ट करेंगे, हम अपनी बुक्स वापस ले लेंगे, हम अपना नाम वापस ले लेंगे। उन्होंने उन पर इतना प्रेशर बनाया कि उन्हें बैकआउट करना पड़ा उस बुक को पब्लिश करने से। तो अगर आप इन्हें टेररिस्ट से कंपेयर करते हो ट्विटर आउटरेज को, तो फिर इस डायरेक्ट डिजिटल लिंचिंग को किससे कंपेयर करोगे? तो इस हिपोक्रेसी के साथ आप कैसे अपने स्टैंड्स को जस्टिफाई करते हो? I I really like to know about it. खैर, इसके आगे एक और न्यूज़ निकल कर आई जो कि एनडीटीवी ने पब्लिश करी। उन्होंने 14 अक्टूबर को पब्लिश करते हुए लिखा कि Gujarat के Gandhidham में एक Tanishq के showroom में कुछ लोगों ने अटैक कर दिया और मैनेजमेंट को सॉरी बोलने पर मजबूर कर दिया। उसके साथ ही उन्होंने एक पर्चा भी दिखाया जो मैनेजमेंट जो उस showroom के बाहर लगा था, जिसमें लिखा हुआ था कि Tanishq का जो भी ऐड है मीडिया में चल रहा है उसको हम कंडेम करते हैं और हम सारे हिंदू समाज से अपॉलोजी मांगते हैं कि इस तरह का ऐड हमारे ब्रांड ने दिखाया।
अब जब बात ये निकल कर आई तो किसी एक ट्विटर यूजर ने Tanishq के showroom पर फोन करा। फोन करने पर पता चला कि इस तरह का कोई अटैक उस showroom में नहीं हुआ है। ये सुनने के बाद एनडीटीवी ने अपनी रिपोर्ट को थोड़ा सा चेंज करा। उन्होंने अटैक को टारगेटेड में चेंज कर दिया। उसके बाद फिर वहां पर पुलिस पहुंची उस showroom में और पुलिस की तरफ से जो स्टेटमेंट आया उसमें दो बातें पता चली। पहली बात कि वहां पर कोई अटैक, कोई वायलेंस नहीं हुई थी। दूसरी बात, ये इंपॉर्टेंट है कि वो अपॉलोजी जो, अ, showroom की तरफ से लिखी गई थी वो उनसे डिमांड की गई थी बाई टू पीपल जो उस showroom के अंदर आए थे।
बारह तारीख को Tanishq Gandhidham शॉप में दो लोग आए थे और उन्होंने यहाँ पे गुजराती में अपोलॉजी लगाने की मांग की थी, जो शॉप ओनर ने तात्कालिक पूरी कर दी थी। Gujarat में से या कच्छ एरिया में से कुछ थ्रेट कॉल्स आ रहे थे, जो जान पुलिस को तेरह तारीख को की गई थी। और तेरह तारीख को पुलिस को जब से जान हुई है तब से यहाँ पे एक पेट्रोलिंग बंदोबस्त का हमने आयोजन किया है। और यहाँ पर जो अभी कोई मीडिया चैनल्स दिखा रहे हैं कि Tanishq शॉप पे हमला हुआ है या तोड़फोड़ हुई है या राइटिंग हुई है या रैनसैकिंग हुई है, चोरी हुई है, ये सब गलत न्यूज़ है, ये एक फेक न्यूज़ है।
अब ये सारी चीज़ें उस showroom में होने के बाद ये जब पता चला तो एनडीटीवी ने अपनी रिपोर्ट को तीसरी बार चेंज करते हुए लिखा कि showroom received some threat calls. ये है इनकी जर्नलिज्म का तरीका। जब इन्होंने कहा था कि यहाँ पर अटैक हुआ है तो उन्होंने लिखा था एज पर द सोर्सेस, मगर फिर जब ये सच्चाई सामने आई तो उन्होंने अपनी रिपोर्ट बदल दी। ये लोग दूसरों को जर्नलिज्म सिखाने की बातें करते हैं। खैर, इस पूरे के पूरे पुलिस के स्टेटमेंट को अगर आप सुने या फिर आप इस पूरे के पूरे मसले को देखें तो यहाँ पर दो तीन चीज़ें हैं जो मैं हाईलाइट करना चाहूँगा। पुलिस ने कहा है कि उनके पास थ्रेट कॉल्स आ रही थी। पुलिस ने कहा है कि दो लोग वहां पर showroom में आए, उन्होंने डिमांड करा कि आप अपॉलोजी लिखें और showroom वालों को अपॉलोजी लिखकर लगानी पड़ी। अब आप समझ सकते हैं कि एक showroom वाले ने अगर रिटर्न में अपॉलोजी लिखने को तैयार हो गया है तो किस तरह की डिमांड वहां पर की गई होगी। मुझे लगता है कि जो लोग वहां पर थ्रेटनिंग कॉल कर रहे हैं या इस तरह की डिमांड कर रहे हैं वो लोग पूरी तरह से गुंडागर्दी कर रहे हैं और उन्हें पुलिस को पकड़ना चाहिए। और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि देखिए, अगर आप किसी कंपनी के एड से नाखुश हैं तो आप कंपनी के मैनेजमेंट को अपॉलोजी करने के लिए फोर्स कर सकते हैं। फोर्स इन द सेंस कि आप लीगल रूट अपना सकते हैं, कोर्ट केसेस कर सकते हैं, जो भी लॉ के अंदर आता है वो सब आप कर सकते हैं कंपनी मैनेजमेंट के ऊपर। बट जिन लोगों ने उस कंपनी की फ्रेंचाइजी खरीदी है वो तो आम आदमी है, आपके और मेरी तरह एक बिजनेसमैन है जिसने उसकी फ्रेंचाइजी ली और एक दुकान खोल दी। आप उनको जाके थ्रेटन कर रहे हैं, डरा धमका रहे हैं, उनसे अपॉलोजी लिखवा रहे हैं, ये पूरी तरह से गुंडागर्दी है जिस पर पुलिस का एक्शन पूरी तरह से बनता है और इसके लिए पुलिस से रिक्वेस्ट भी की जानी चाहिए। मगर एनडीटीवी ने जो तीन बारी अपनी रिपोर्ट बदली वो इनकी जर्नलिज्म के स्टैंडर्ड को शक के घेरे में खड़ा करता है। अगर आप सोर्सेस को कोट करके लिखते हैं कि ऐसे किसी showroom पर अटैक हुआ, एटलीस्ट कंफर्म तो कर लीजिए इससे पहले कि आप इस तरह की कोई स्टोरी लिखें।
उसके साथ ही अब आपसे मैं पूछना चाहता हूं कि इस पूरे Tanishq ad की जो controversy है, मैंने आपको बताया कि अपोज करने वाले क्या कहते हैं, सपोर्ट करने वाले क्या कहते हैं, मेरा क्या सोचना है। अब आप बताइए कि आपका क्या सोचना है। कमेंट में लिख भेजिए अपने थॉट्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, लाइक करें इसे, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब करें इस चैनल को for more such videos ahead. मेरे काम को आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो Patreon और Instamojo के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएंगे। मैं आपसे मिलूंगा अगले ऐसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।